नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए हमेशा ही ज्योतिष शास्त्र की महत्वपूर्ण जानकारी हम प्रसारित करते रहते हैं। नवग्रहों से संबंधित भी अत्यंत महत्वपूर्ण जानकारी, उनके उपाय आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। आज भी आप लोगों के लिए नौ ग्रहों में महत्वपूर्ण ग्रह का स्थान रखने वाले राहु केतु, जिसके बारे में अक्सर हम आप लोगों के लिए समय-समय पर कुछ न कुछ जानकारी लेकर आते रहते हैं। विशेष तौर पर अत्यंत सिद्ध, सरल, आसान, तुरंत फल देने वाले उपाय तो हम लाते ही रहते हैं। आज भी आप लोगों के लिए राहु केतु को अपने अनुकूल बनाने के लिए शास्त्र में कहा गया है कि यदि तीन चीजों को आप लोग छोड़ देते हैं तो राहु केतु की कृपा आप पे बरसने लगेगी। यदि राहु केतु किसी व्यक्ति से कुपित हो जाते हैं तो उसे झकझोर देते हैं, उसके ऊपर दुखों का पहाड़ टूट पड़ता है, हर दिशा से वह पीड़ित हो जाता है, तीर जैसे चुभने लगते हैं, जीवन अंधकारमय नजर आने लगता है। एक प्रकार से जीवन की गति को थाम देते हैं। व्यक्ति ऐसे चक्रव्यूह में फंस जाता है जहां से निकलना संभव नहीं होता। जैसे आप देखते हैं काल सर्प दोष, राहु और केतु यदि के बीच में यदि ग्रह फंस जाए तो फिर उनका निकलना अत्यंत ही मुश्किल होता है, जब तक कि वह स्वयं, अ, मार्ग ना दें। यदि वह प्रसन्न है तब मार्ग देंगे, क्योंकि शास्त्र में इनकी जो व्याख्या की गई है वह अत्यंत ही खतरनाक तरीके की की गई है। ऐसे जहरीले नाग इनको माना गया है कि ये बैठ जाते हैं दोनों दिशाओं में, दो जगह पे, तो बीच में ग्रह फंस गए तो ये आने का कोई मौका नहीं देते। अलग-अलग व्याख्या है ज्योतिषियों द्वारा। तो आज हम आप लोगों को बताएंगे कि राहु केतु की यदि आपके ऊपर पे पीड़ा है, यदि आप परेशान हैं, दशावश, महादशावश या गोचरवश या राशि में राहु के आने से या कैसे न कैसे आप किसी न किसी रूप से राहु ग्रह केतु ग्रह से यदि पीड़ित हैं, तो इन तीन चीजों को यदि आप छोड़ देते हैं तो चमत्कारिक परिणाम अतिशीघ्र देखने में आएंगे। पहला बताया गया है मांस, मीट मांस, तामसी चीजें ही हैं तीनों। पहला बताया गया है मांस, दूसरा बताया गया है मदिरा यानी कि शराब, वाइन, तीसरा बताया गया है पर स्त्री भोग। इन तीन चीजों से यदि जो व्यक्ति दूरी रखता है उस व्यक्ति के ऊपर कभी भी राहु केतु की पीड़ा नहीं आ सकती है। भयंकर पीड़ा कभी नहीं आएगी। हाँ, उसको चेक करने के लिए, टेस्ट करने के लिए, वह अवश्य ही उसे झकझोरने के लिए, उसकी संयमशीलता को, अ, चेक करने के लिए, परखने के लिए उसे कुछ न कुछ कष्ट अवश्य दे सकते हैं, किंतु बड़े कष्टों से कभी उसे रूबरू वो नहीं करवाएंगे। लेकिन जो व्यक्ति इन तीन चीजों में ग्रस्त रहता है, मांस, मांस इसलिए कि राहु केतु की जो प्रिय दान सामग्री है उसमें बकरे को भी माना गया है।
जो हम दान सामग्री जब ग्रहों का दान जप और दान किया जाता है तो दान में बकरा भी आता है। यदि उस जो उनके दान सामग्री है उसी का यदि व्यक्ति सेवन करेगा तो उन्होंने कुपित होना ही होना है। यदि वह कितनी ही अच्छी स्थिति में है, यदि व्यक्ति तब भी ऐसा कर रहा है तो उन्होंने तब भी कुपित होना है। अच्छा फल तो देना ही देना नहीं है, उल्टा जो गलत फल देना है, और खराब स्थिति में है तो वो तो भयंकर रुष्ट हो जाएंगे। इसी तरीके से मदिरा, वह भी भैरव के रूप में उनको चढ़ती है। पर स्त्री, क्योंकि कन्याओं का वो बड़ा सम्मान करते हैं। राहु केतु भले ही वो राक्षसी ग्रह है, गंदगी में इनका वास माना जाता है, किंतु स्त्री का सम्मान करना या भली बात ही जानते हैं। तो पर स्त्री से जो संपर्क रखता है उसका अवहेलना करता है, और जो मांस का भक्षण करता है, मांस और मदिरा का सेवन करता है, ऐसे व्यक्ति के ऊपर पे हमेशा ही राहु केतु ग्रह की कुदृष्टि अति शीघ्र पड़ती है। वह ऐसे व्यक्ति को वह अति पीड़ा देते हैं और मुक्ति का कोई मार्ग नहीं देते हैं। मुक्ति का मार्ग तभी होता है जब इन चीजों से व्यक्ति दूरी बनाए। अगर यदि कोई व्यक्ति राहु केतु की पीड़ा से ग्रस्त है और ऐसी तामसी चीजें उस व्यक्ति के भीतर है तो छोड़ के देख ले, 18 दिन के भीतर ही व्यक्ति को रिजल्ट देखने में आएगा और 108 दिन के भीतर उसको स्वयं महसूस हो जाएगा कि वाकई ग्रह शक्ति होती है। और विशेष तौर पर कलयुग में राहु केतु ग्रह का अत्यधिक प्रभाव है। हम तो यह कहेंगे कि यदि प्रभाव ही आपने देखना है तो राहु केतु ग्रह का प्रभाव देखिए, शनि का प्रभाव देखिए, शुक्र ग्रह का प्रभाव देखिए, क्योंकि कलयुग में तामस है, हर व्यक्ति पाप युक्त है और यह ऐसे ही ग्रह है, कलयुग के ग्रह है, तो यह शीघ्र असर दिखाते हैं। शुभ फल भी अति शीघ्र देते हैं और अशुभ फल भी अति शीघ्र देते हैं। तो जन्म कुंडली में यह जिन भाव आदि में रहते हैं उनसे संबंधित यदि इन्हें हम अनुकूल बनाए तो वहां से अत्यधिक लाभ हमें दे सकते हैं। इनसे संबंधित हम आचरण करें, जैसा यह चाहते हैं वैसा करें, तो यह कितने ही खराब भाव में यदि अष्टम में होंगे तो समुद्र से संबंधित फायदा करा देंगे। अगर वैसे अगर हम इनको कुपित करेंगे तो अति एक्सीडेंटल योग, बार बार दुर्घटनाओं का भय, हमेशा डरा रहना, कोई न कोई विपदा का आना। अन्यथा शुभ फल होंगे तो समुद्र जल से संबंधित चीजें या जो वहां पर कोई राशि आदि बनी उनसे संबंधित चीजों का अकस्मात फायदा करा देंगे। द्वादश में खराब होंगे तो व्यक्ति को जेल यात्रा, इधर उधर कोर्ट कचहरी, ताम गलत जगहों पे गलत मार्ग में हमेशा मतलब पीड़ित रहना, अवहेलना, कुंठा का पात्र बनना और कई प्रकार की चीजें, हमेशा कुंठित रहना, निंदा निंदा का पात्र बनना, कई चीजें मतलब व्यक्ति के देखने में आती है। यदि अनुकूल बन गए तो विदेशों से संबंधित लाभ करवा देते हैं, दूर देश से संबंधित किसी न किसी प्रकार का लाभ, कोई व्यक्ति संपर्क में आ जाएगा, कोई व्यापार शुरू हो जाएगा या वहां जाकर कुछ अच्छा लाभ कमाने का योग बन जाएगा किसी न किसी तरह से। ये तो ग्रह गति है, कब कहाँ घूम जाए। आज से 10 साल पहले हम अपने आप को देखें, हम कहाँ थे और आज कहाँ हैं, तो अक्सर ये देखने में आता है कि हमने कल्पना ही नहीं की होती कि हम इन जगहों पे होते। तो ये वही चीज़ें हैं।
तो राहु केतु का बहुत ज़्यादा प्रभाव आज के युग में है, हमें इन्हें समझना चाहिए, इनके अनुकूल हमें अपना आचरण आदि रखना चाहिए। यदि हम ऐसा करने में सफल होते हैं तो हम अपना जीवन सुखपूर्वक कष्ट रहित तौर पर बिता सकते हैं। तो अत्यंत ही महत्वपूर्ण जानकारी थी। यदि आप लोगों को पसंद आई तो जरूर इसे आगे बढ़ाकर शेयर कर सकते हैं। नए लोगों से आग्रह रहता है कि चैनल से जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन अवश्य ही दबाएं। और जो हमने इस पर बताया तीनों चीज़ें फीमेल के लिए या उल्टा है, मेल के लिए ये बताया गया है। ये समझने वाली बात है, कॉमन सेंस की बात है। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।